ना लेफ्ट का साथ, ना कांग्रेस का हाथ। इंडिया से तय है mamata banerjee की विदाई। भाजपा का विकल्प नहीं टीएमसी। इंडिया गठबंधन की खुलेगी गांठ।
साल 2024 लोकसभा चुनाव, जिसको लेकर केंद्र में बैठी सत्ताधारी पार्टी बीजेपी को हराने के लिए बनी इंडिया गठबंधन में अब अटकलें लगातार बढ़ती जा रही है। बता दें कि पहले कांग्रेस और अखिलेश के बीच जिस तरीके से विवाद बढ़ा, अब mamata banerjee का भी नाम सामने आ रहा है। सवाल यही है कि क्या इंडिया गठबंधन 2024 तक टिक पाएगा? क्या इंडिया गठबंधन बीजेपी को हराने में सफल हो पाएगा? क्या इंडिया गठबंधन दो हज़ार दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव में किस तरीके से भूमिका निभाएगा? इन तमाम सवालों के जवाब आज हम जानने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मैं सिराज आपके साथ, आप देख रहे हैं next9political byte। बात करें आज इंडिया गठबंधन की, तो जिस तरीके से मध्य प्रदेश में सीटों को लेकर जिस तरीके से विवाद बढ़ा अखिलेश और ममता के बीच, और इसी बीच नीतीश कुमार ने भी जो है कांग्रेस को एक संकेत जारी किया कि कांग्रेस को जो है कोई गठबंधन से मतलब नहीं है, लेकिन अब mamata banerjee पर भी खतरा मंडराता नजर आ रहा है। आज इस सवालों पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी राकेश जी। राकेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, जिस तरीके से हमने देखा कि अब mamata banerjee है उनके बीच और इंडिया गठबंधन के बीच लगातार जो है अटकलें सामने निकल कर आ रही हैं कि mamata banerjee इंडिया गठबंधन से भी हिस्सा जो है अपना तोड़ सकती है, शामिल होने से मना कर सकती है। ऐसे में आप किस तरीके से देखते हैं? और मैं आपसे एक पहला क्वेश्चन लूंगा कि आखिर क्यों मिल रही है ममता को इंडिया गठबंधन में चुनौती?
देखिए सिराज, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो mamata banerjee है, जैसे आपको बताना चाहूँगा कि mamata banerjee को इंडिया गठबंधन में किस रूप में चुनौती मिल रही है। mamata banerjee बंगाल से आती हैं। बंगाल में लगभग बयालीस लोकसभा क्षेत्र हैं और यूपी, महाराष्ट्र और उसके बाद बंगाल सबसे ज़्यादा तीसरे नंबर का राज्य है जहाँ से सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें आती है। अगर यहाँ पर आप, आप स्थिति देखें तो बीजेपी और mamata banerjee अभी हाल में लोकसभा में सबसे बड़े दल है। उसके बाद कांग्रेस और फिर सीपीआई, सीपीआईएम का जनाधार एक लंबे साल तक सीपीआई, सीपीएम ने वहाँ पर राज किया, लेकिन अब जनाधार एकदम ख़त्म हो चुका है, संगठन एकदम ख़त्म हो चुका है। ये बात कैसे उठी कि mamata banerjee को लेकर सीताराम येचुरी ने अभी हाल ही में बयान दिया कि हमें mamata banerjee की कोई आवश्यकता नहीं है। और बयान पे मैं थोड़ा सा दर्शकों को बता दूं कि वह बयान इस रूप में था कि आ, mamata banerjee जो हैं वो भाजपा का विकल्प नहीं है। मीडिया से जो उन्होंने बात करते हुए कहा कि मैं जो पत्रकारों से ही कहा कि आपसे अधिकांश लोगों को मैं जानता हूं, और लेकिन आप लोगों की भी प्रतिक्रिया आई कि लेफ्ट पार्टी कैसे mamata banerjee के साथ गठबंधन कर सकती है। तो येचुरी ने साफ सीधे शब्दों में कहा, सीताराम येचुरी ने, कि हम लोग किसी भी तरह का गठबंधन टीएमसी से नहीं करेंगे और जो टीएमसी है, जो टीएमसी ने पहले भी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जिसे हम एनडीए के नाम से जानते हैं, उसमें वह शामिल हो जाती है। कई बार उन्होंने एनडीए से कॉम्प्रोमाइज़ किया है। तो mamata banerjee का इतिहास देखते हुए हम mamata banerjee के साथ नहीं जाएंगे। और अगर सीपीआईएम जाती है तो कहीं ना कहीं सीपीआईएम का जो बचा खुचा कार्डर है उसमें भी नाराज़गी होगी, क्योंकि सीपीआईएम हर जगह ममता के खिलाफ लड़ रही है, चाहे वो यहाँ हो या त्रिपुरा हो। तो एकदम से सीपीआईएम टीएमसी के साथ अगर जाती है तो कहीं ना कहीं संगठन में, इस संगठन में जो ज़मीनी कार्यकर्ता है वह इस बात का मैसेज जा सकता है कि सीपीआईएम का जो शीर्ष नेतृत्व है वह नेतृत्व करने में और अपने दम पर सीटें लाने में और जनाधार बनाने में कौशल अब रख नहीं पा रहा है, जिसकी वजह से कुशल नेतृत्व पर भी सवाल उठेंगे और कहीं ना कहीं सीपीआईएम के अस्तित्व पर भी सवाल उठेंगे। जो सीपीआईएम एकला चलो वाली, एक समय तक एकला चलो वाली नीति के साथ काम करती रही, जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ती रही, वहीं mamata banerjee भी कहीं ना कहीं माँ माटी मानुष की लड़ाई लड़ती हैं, लेकिन दोनों के लड़ने और समझने में बहुत ज़मीन आसमान का अंतर है। तो वैचारिक मतभेद राजनीतिक रूप से हमेशा दिखेगा, सार्वजनिक रूप से दिखेगा, जिसका फ़ायदा कहीं ना कहीं बीजेपी को भी होगा, क्योंकि बीजेपी साफ रूप में ये दिखाएगी कि जो लोग एक दूसरे के खून के प्यासे थे वह कहीं ना कहीं पीएम मोदी के मजबूत राजनीतिक छवि और काम की वजह से साथ में आ गए हैं।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया कि अब इंडिया गठबंधन में लगातार mamata banerjee पर जो है सवाल उठते रहे हैं, कहीं ना कहीं उनको भी बताया जाता है कि बीजेपी से उन्होंने गठबंधन किया था। लेकिन अगला मेरा सवाल रहेगा कि सीपीआईएम ने क्यों जो है mamata banerjee को बागी तेवर दिखाते नजर आ?
देखिए, सीपीआईएम, मैंने जैसे आपको बताया कि सीपीआईएम ने एक लंबे समय तक, लगभग 35 वर्ष तक बंगाल पर उन्होंने राज किया, बंगाल के प्रशासन और शासन को संभाला। उसके बाद mamata banerjee आई, एक आंदोलनकारी महिला और नेता के रूप में उनकी छवि सुधरी। उन्होंने किसानों की बात करी, मिट्टी की बात करी, महिलाओं की बात करी और बंगाल की अस्मिता की बात करी। वही बात सीपीआईएम के के सिंडिकेट से, सीपीआईएम के शासनकाल में जो सिंडिकेट ने जन्म लिया बंगाल में, उससे लोग परेशान थे, तो लोगों ने एक बदलाव किया और mamata banerjee आई। लेकिन सीपीआईएम इस बात को अच्छे से जानता है कि mamata banerjee और सीपीआईएम यानी टीएमसी और सीपीआईएम का जो वैचारिक मतभेद है वह बहुत अधिक मतभेद है। दोनों की राजनीतिक कार्यशैली भी अलग है, राजनीतिक एजेंडा भी अलग है। तो अगर टीएमसी और सीपीआईएम एक साथ जाते हैं तो आ, कहीं ना कहीं सीपीआईएम को भी पता है कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम नहीं बनेगा। और दूसरी बात, mamata banerjee अभी मजबूत स्थिति में है, बंगाल में लोकसभा में भी मजबूत स्थिति में और विधानसभा में तो उनका शासन चल रहा है। तो कहीं ना कहीं सीपीआईएम को झुककर काम करना पड़ेगा, यानी वह सीपीआईएम जो कभी बंगाल के शासन में मुख्य और नहीं भी तो विपक्ष में मुख्य रूप से रहती थी, आज वह सीपीआईएम चौथे नंबर की पार्टी बंगाल में हो गई है। संगठन पूरी तरीके से बिखर चुका है। तो संगठन में जोश भरने के लिए और कार्यकर्ताओं के मन में जो कहीं ना कहीं संदेह आ रहा था कि एक साथ हो सकते हैं टीएमसी और सीपीआईएम, उसको भी दूर करने के लिए mamata banerjee से और टीएमसी से सीपीआईएम ने बागी तेवर दिखाए हैं।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से अब आपने बताया कि किस तरीके से जो है टी सीपीआईएम लगातार mamata banerjee को तेवर दिखा रही है, लेकिन अगला सवाल मेरा रहेगा कि अगर mamata banerjee अकेले चुनाव लड़ती हैं तो किसको नुकसान हो सकता है?
देखिए, अगर mamata banerjee विपक्ष से अकेले चुनाव लड़ती हैं तो विपक्ष को ही नुकसान होगा, क्योंकि हम 2019 का लोकसभा चुनाव देखें तो भले ही लोकसभा में बीजेपी नंबर वन पर रही, बीजेपी प्रथम दल बनकर उभरी, लेकिन <coughs> माफ़ कीजिएगा दर्शकों, mamata banerjee ने भी कहीं ना कहीं बीजेपी को टक्कर दी और दहाई का आंकड़ा पार करते हुए एक मजबूत दावेदारी बंगाल में पेश की। बंगाल में टीएमसी का आज के समय में संगठन भी मजबूत है और जनाधार भी मजबूत है। तो और देखिए तो जो कांग्रेस का जनाधार है वो भी ख़त्म हो चुका है, संगठन भी लगभग ख़त्म है, एक सांसद है और एक विधायक अभी हाल में जीते, वो भी बाद में जाके टीएमसी में शामिल हो गए। तो कहीं ना कहीं और सीपीआईएम की भी स्थिति इससे भी ख़राब है। तो कहीं ना कहीं अगर mamata banerjee विपक्ष के साथ नहीं आती हैं, सीटों पर एक सही फार्मूला तय नहीं होता है, वैचारिक मतभेद खत्म नहीं किए जाते हैं और 2024 को लक्ष्य में रखकर चुनाव नहीं लड़ा जाता है, तो भाजपा के लिए कहीं ना कहीं बंगाल की फाइट जो है वो आसान फाइट हो जाएगी। और जो सबसे ज़्यादा नुकसान होगा, एक दूसरे का क्रॉस वोट होगा टीएमसी, सीपीआईएम और कांग्रेस में। भाजपा का जो वोट बैंक है वो अपना वोट बैंक भाजपा के साथ बेहतर स्थिति ये बनी रहती है कि भाजपा का जो वोट बैंक है या तो वो घर से निकलेगा नहीं और निकलेगा तो वो भाजपा के लिए मतदान करेगा। तो जो वोट वोट जो शेयरिंग है, वह जो रिमेनिंग जो वोट है विपक्ष का, वो टीएमसी, कांग्रेस और सीपीआईएम में बटेगा, जिससे कि भाजपा को आसानी और विपक्ष को मुश्किल होगी।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से बताया आपने कि भाजपा का वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं जब घर से निकलता है तो भाजपा को ही वोट देता है, उसका वोट कहीं भी, भी आ, कटता नहीं है। लेकिन मेरा अगला सवाल रहेगा, कांग्रेस के लिए गठबंधन मौका या विपक्षी दलों का यह एक धोखा?
देखिए, कांग्रेस के लिए जो गठबंधन है वो मैं जहाँ तक समझता हूँ कि वह कांग्रेस को ही नुकसान करेगा। ठीक है, तो कांग्रेस को कैसे नुकसान करेगा? मान लीजिए कि कांग्रेस राष्ट्रीय दल है, कांग्रेस एक व्यापक स्तर पर चुनाव लड़ती है, लेकिन जब वह क्षेत्रीय दलों पर निर्भर करेगी, जैसे बंगाल में आप समझिए टीएमसी के ऊपर, यूपी में सपा के ऊपर, झारखंड में झामुमो के ऊपर, तो कहीं ना, और महाराष्ट्र में देखिए, महाराष्ट्र में सरकार चलाई, मुख्य विपक्ष के तौर पर रहे और आज वह शिवसेना और एनसीपी के ऊपर निर्भर हो गए हैं। तीसरे नंबर, चौथे नंबर की पार्टी महाराष्ट्र में बन गई है। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को जो नेगोशिएशन वाले पॉइंट पे अगर कांग्रेस आती है तो कहीं ना कहीं जो क्षेत्रीय दल है वह अपना वर्चस्व बढ़ाएंगे। और कांग्रेस को, जैसे अभी अखिलेश यादव का एक बयान काफ़ी चर्चा हुआ कि हम अपने साथियों को निराश नहीं करेंगे, 15 से 20 सीटें वह देने के लिए तैयार थे, लेकिन समझिए जहां कांग्रेस 80 सीटों पर चुनाव लड़ती थी वहां वह 15 से 20 सीटों पर आ जाएगी। महाराष्ट्र जो दूसरे नंबर का सबसे बड़ा राज्य है, जहां से सबसे अधिक 48 लोकसभा सीट आती है, वहां भी कांग्रेस को 8-10 से संतोष करना पड़ेगा। टीएमसी में बंगाल में 5-6 से संतोष करना पड़ेगा। तो देखिए कहीं ना कहीं कांग्रेस को ही नुकसान होगा। बिहार में भी वही स्थिति बनी हुई है, तो कहीं ना कहीं इससे कांग्रेस को नुकसान होगा और इस विपक्षी एकता से क्षेत्रीय दलों को फायदा और कांग्रेस के लिए धोखा है।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से अब mamata banerjee पर तमाम तरह के अटकलें सामने आ रही हैं, लगातार उन पर सवाल उठ रहे हैं, कहीं ना कहीं अब विपक्षी गठबंधन एक टूटता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल के लिए आपने समझा, आपने जाना कि किस तरीके से अभी इंडिया गठबंधन में राजनीतिक माहौल चल रहा है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें next9political byte.